हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Antman and the Wasp Quantumania का नया trailer आ चुका है और इस trailer में मुझे एक भी कॉमेडी सीन देखने को नहीं मिला है। मतलब कि स्टार्टिंग का सीन जो है आपने पिछले trailer में भी देखा होगा, जहां पे हमारे एंटमैन जो है वो बहुत फेमस हो चुके हैं और हाँ, अब उसे रेड कारपेट में बुलाया जा रहा है। भाई साहब, अब इतना फेमस ही क्यों ना हो गया हो, क्योंकि उसने एंड गेम में हाफ ऑफ पॉपुलेशन को बचाने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी, क्योंकि उसी के मदद से टोनी स्टार्क ने टाइम ट्रेवल को खोज पाया था, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो एंटमैन का ही था ना। हम स्टार्टिंग के सीन में बैकग्राउंड में कैंग की आवाज सुनते हैं, जहां कैंग स्कॉट कहता है कि तुम एक एवेंजर हो और हाँ, तुम्हारी एक बेटी भी है, तुमने अपना काफी समय खो दिया है। मतलब कि आपको याद ही होगा कि एंटमैन जो है वो क्वांटम रियल में फंस गया था पाँच मिनट के लिए, लेकिन वो पाँच मिनट रियल लाइफ में पाँच साल गुजर गया था और इसकी वजह से वो अपनी बेटी को बड़े होते हुए नहीं देख पाया। मतलब कि आप समझ ही सकते हो कि उसके मोबाइल में अभी भी उसके बेटी की बचपन की तस्वीर है। और हाँ, आगे हम देखते भी हैं कि कैसी जो है वो एक जेल से बाहर निकलती है। मतलब कि आप समझ सकते हो कि यदि किसी बच्चे की अच्छे तरीके से गाइडेंस ना हो तो वो कैसे बिगड़ सकता है। और हाँ, ये पूरा कांड जो है वो कैसी का ही किया हुआ है, क्योंकि वो आगे बोलती भी है कि वो सब कुछ उसी का फॉल्ट है, कि वो जो आपने जो सोर्स एनर्जी देखा है वही एनर्जी जो है वो क्वांटम रील्स में सिग्नल दे रही थी और इसी की वजह से ये सब क्वांटम रील्स में फिर से फंस चुके हैं। जहाँ पे हम कैंग का साम्राज्य देखते हैं जो कि एक्चुअल में बहुत बड़ा है और उसकी पूरी आर्मी तैयार है। हम कैंग के सूट को भी यदि गौर से देखें तो एक्चुअल में ये ब्लू है, जैसा कि आपने एंड गेम में देखा होगा कि टाइम ट्रेवल करने के लिए टोनी ने जो सूट बनाया था उसका भी कुछ सेम कलर ही था। मतलब कि ये स्टार्टिंग से ही प्लान किया जा रहा था कि हमें कुछ ऐसा दिखाना है। यहाँ पे हमें आगे पता चलता है कि कैंग जो है वो एंटमैन की हेल्प चाहता है किसी चीज को पाने के लिए। एक्चुअल में ये पूरी फिल्म एक हाइस्ट के ऊपर है, मतलब कि लेकिन हम आगे सीन भी देखते हैं जहाँ पे वो एंटमैन को धोखा दे देगा, जहाँ पे हमें बात याद आती है जेनेट की, जो कहती भी है, जो कहती है भैया स्कॉट को कि तुम कभी भी कैंग पे भरोसा मत करना, क्योंकि कैंग किसी भरोसे के लायक नहीं है। वो टाइम को अल्टरनेट कर सकता है और कई सारे रियलिटी को क्रिएट भी कर सकता है और डिस्ट्रॉय भी कर सकता है। लेकिन कैंग स्टार्टिंग में ही वादा करता है स्कॉट से कि वो उसे उसका टाइम लौटा देगा, मतलब उसके पास टाइम की पूरी पावर है, उसे वो टाइम लौटा देगा जो टाइम उसने क्वांटम रियल में फंस के खो दिया था। यहाँ हमें पता चलता है कि एक्चुअल में कैंग जो है वो भी क्वांटम रियल में फंसा हुआ है और वो यहाँ से निकलने के लिए एंटमैन की हेल्प चाहता है। हमें इस trailer में मैडॉक का भी सीन दिखाया गया, जो कि एक्चुअल में हमें फर्स्ट पार्ट में येलो जैकेट जो देखा था वही बंदा इस रोल को प्ले कर रहा है। और हाँ, इसका फुल आर्मर लुक भी दिखाया गया है जो कि कमाल का है। एक और कमाल की चीज है इस trailer के अंदर, जहाँ पे हमें एंटमैन की कई सारे वेरिएंट्स देखने को मिल रहे हैं और ये वेरिएंट्स क्रिएट खुद एंटमैन से ही हो रहा है। मतलब कि वो अचानक से डबल, ट्रिपल और कई सारे हो जा रहे हैं। एक सीन तो और ही कमाल का है जहाँ पे वो किसी चीज को पाने की कोशिश करता है। यदि आपको याद ही होगा कि चींटी जब ऊपर चढ़ती है तो कई सारे चींटी झुंड लगा के एक के ऊपर एक करके वो चढ़ती है और वही सीन डिटो किया गया है। लेकिन हाँ, बाद में वो फंस भी जाता है। मतलब कि सारे जो एंटमैन जो बनते हैं उन सभी के अलग अलग मकसद है। पूरा trailer देखने के बाद मैं यही कहूँगा कि trailer कमाल का बनाया गया है और I hope कि Phase 5 कमाल का जाए और फिर से मार्वल का जो क्रेज है वो फिर से वापस आए।